हरे कृष्णा तो देखे दोस्तों आज की इस वीडियो में करने वाले एक्ससाइस 4.1 का क्वेशन नमबर 12, 13 और 14 तो अगर आपने इससे पहले के 11 क्वेशन की वीडियो नहीं देखी है तो प्ले लिंक नेचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है वहाँ पर जाकर के आप प्र लाट करते हैं भई कोशन नमबर 12 में गया रिखिए स्टेटमेंट को ट्रू प्रूफ करना है तो पहला स्टब क्या होता है स्टेटमेंट को मानना होता है तो लेट गिवन स्टेटमेंट भी तो मैंने इस गिवन स्टेटमेंट को क्या मान लिए पी एन मान लिए तो पी एन एन माइनस वन अपॉन में आर माइनस वन ठीक है वहीं सबसे पहले क्या करेंगे वन पर चेक करेंगे स्टेट्मेंट ट्रू है या नहीं तो लिखेंगे फॉर एन इकुल्स टू वन तो यह जाएगा पी वन तो इसकी पहली टाम है ए और उदर भी फॉर्मले में एन की जगा अनलाज को तो यह जाएगा आर की पावार वन मायनेस वन आर मैनस वन तो न एकुल्स टूए ओ भी तो लिखेंगे अ स्टेट्मेंट इस पर और णिकल्स टू वन अब मान के चलीके पुडेट ुडेट टाइस करेंच that statement is true for n equals to statement is true for n equals to k तो मैंने मान लिया कोई भी एक random number k k के लिए statement true है मैंने इसको let कर लिया तो यहाँ पर k किसको belong कर रहा है k belong कर रहा है या तो positive integer को k कोई भी एक positive integer है या फिर आप उसको natural number भी भी बोल सकते हों तो आपको करना गया है जहां जहां पर n लिखा है वहां वहां के लगाना है तो यह देखो यह रही statement a plus a r तो सेम रहेगा a plus a r plus a r square सेम रहेगा और यहां पर n है तो यहां पर क्या लिख दिया मैंने a r की power k-1 और यह जाएगा a r की power k-1 upon में r-1 ठीक है भी अब हमें क्या प्रूव करना है we shall now prove that we shall now prove that pk plus one is true अब मुझे बस यह मान के चलना है मलब अब मुझे बस यह प्रूव करना है कि pk plus one क्या है true अगर यह true कर दिया आपको यह करना है जहां जहां पर n लिखा है वहां वहां पर के वहां वहां पर के प्लस वन ए प्लस यार प्लस ए आर स्कोर तक सेम चलेगा देखो यहां पर एन लिखा हुए तो यह जहेगा k-1-1 तो यहां पर कि लिखेंगे a r की power k-1-1 equals to में यहां पर लिखा हुए n तो यह जहागा k-1 तो क्या जाएगा a R की पावर के A plus 1 minus 1 upon में R minus 1 तो यहाँ पर 1 से 1 कट गया तो यह हो गया A plus A r plus A r square plus A r की पावर के और हमें लाना है A r की पावर के A plus 1 minus 1 upon में R minus 1 अगर मैंने इन नोनों को true prove कर दिया तो खेल खताम तो इसके लिए मुझे का करना पड़ेगा इसकी previous term लिखनी है मुझे इसकी previous term भाई इसकी previous term क्या होती है k की last term यह ठीक है ना इसकी previous term क्या होगी k की last term तो मैंने लिख दिया a r की पावर k minus 1 आपको अलग से कुछ भी दिमाग लगाने की जुरत नहीं है बस आपको इसकी पिछली term लिखनी है वो होती है k की last term वो इसकी लिखते है ताकि k का use कर पाए देखो भाई k की value यह है ना तो इस पूरे की जगा मैंने क्या करा यह put कर दिया a r की पावर k minus 1 upon में r minus 1 तो यहाँ पर put कर देते है a r की power k minus 1 upon में r minus 1 और plus में क्या चल रहा है plus में चल रहा है a r power k तो a r की power k अगर इन नोनों को solve करके मैंने यह बना दिया तो बस खादाम हो गया गवेशन ठीक है बई तो सबसे पहले आप देख रहे हो इन नोनों में से पहले a common निकाल लो a यहाँ भी है यहाँ भी है common निकाल लिया तो अंदर गया बचा r की power k minus 1 upon r minus 1 और प्लस यहाँ पर बचा r की power k नीचे 1 लगा कर अब lcm पकड़ेंगे इसका lcm क्या रहे lcm आएगा r minus 1 तो r minus 1 r minus 1 तो उपर बला तो सेम हो गया r की power k minus 1 प्लस 1 के डेबल में यह इस पर आएगा उसको उपर multiply करेंगे तो r की power k r minus 1 अब इसको solve करो r की power k minus 1 देगो भई r की power k को जब r से multiply करेंगे r की power k को जब multiply करेंगे r से तो भईया बेश सेम है power क्या हो जाएगी प्लस तो यह क्या आएगा r की power k plus 1 minus r की power k को जब 1 से करूंगा तो r की power k अपॉन में के चल रहा है आर माइनस वन तो ये दोनो कट हो गया है ना क्या बचा यहां पे बचा आर की पावर के प्लस वन और माइनस वन अपॉन में आर माइनस वन देखो यही तो लाना था ये आर की पावर के प्लस वन माइनस वन कौन में R तो लिख के देंगे या फिके प्लस एंज ट्रू वनेवर पीके स्ट्ड होगा कि वेशा। ट्रू Moreri पीके प्लस वन के ट्रूने में पीके का भाई बहुत बढ़ा आता है Stephen P पीके टू है इसलिए पीके ब्स मेन मिन क्या मह ब्रू हो गया तो लिखेंगे फ्रॉम P.M.I स्टेटमेंट इस थू तो फॉर और लेश्रल लइवर को तो सभी निंट के लिए उर और सभी नंच सब्सक लीए हम मान के चलेंगे कि यह statement कि है बिलकुल है आगे चलते हैं question number 30 यहां पर भी सबसे पहले पी एन माल लो let the given statement let the given statement भी पी अब देखो भाई यहां पर चीजे ना multiply में अभी तक हमने जितने भी question करें ना उसमें चीजे फ्लस में दी अब यहां multiply में आ गई तो कोई दिक्कत नहीं है उसमें कोई फ्रक नहीं पड़ता multiply में हो plus में हो तो इसको pn मान लिया मैंने one plus three by one five by four और यह हो जाएगा one plus two n plus one upon में n square equals two में n plus one का square सबसे पहले क्या करेंगे four n equals to one तो इसकी पहले टर्म क्या है यह one plus three by one और उदर क्या है formula में रखूंगा तो यह जाएगा one plus one का square तो three by one तो three होता है three और one four हो गया और यह हो गया two two का square four हो गया तो पहला तो true हो गया लिखेंगे statement is true statement is true for n equals to n equals to one के लिए statement true है अब मान के चलेंगे की k के लिए true होगी तो let us assume that statement is true for n equals to n equals to k के लिए true मान लिया k positive integer है तो पी के लिखते हैं जहाँ जहाँ पर n लिखा है वहाँ वहाँ के डाल दो देखो भई यह री one plus three by one same one plus five by four same चलते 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 वन प्लस two k plus one upon में k square और यह k plus one का square ठीक है यहाँ पर n था n था यहाँ पर k डाल दिया n था k डाल दिया अब हम बस क्या प्रूफ करना है वी शेल नाओ प्रूफ दैट अब हम बस प्रूफ करना है कि पी के प्लस one true होगा पी के की help ले करके यह प्रूफ करना है तो अब जहाँ जहाँ पर n है वहाँ वहाँ आपको k plus one लगाना है तो one plus three by one same one plus five by four same one plus देखो वे यहाँ पर रहन है तो यहोगा k plus one और नीचे भी होगा k plus one क्या लिखोंगा one plus two k plus one plus one upon में k plus one का square और equals two में यहाँ पर रहन है तो यहोगा k plus one plus one तो यहोगा k plus one plus one का square तो यहोगा one plus three by one one plus five by four चलते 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 देखो में यहोगा two k plus two है ना two को दोनों से multiply करूंगा ना two k plus two और two plus one कितना हो गया three तो यह कितना आ गया two k plus three upon में k plus one का square equals two में यह one one कितना हो गया k plus two का ठीक ना यह step समझ में आया आपको यह two k plus two plus two plus one plus three बन गया अब आपको यह करना है इन दोनों को तो इन दोनों को इक्वल प्रूफ करना है के का यूज़ करके तो इसकी पहले previous term लिखनी पड़ेगी और previous term क्या होती है के की आखरी term यानि की one plus two k plus one upon में k square यह इसकी previous term हो गई अब यहां तक का answer इधर तक का answer देखो यह रहा पुट कर रहा हूं यहां पर तो यहां पर मैंने put करा के प्लस one का square और बाकि यह जो चल रहा है multiply में वह सेम लिख दिया one plus two k plus three का upon में k plus one का square तो one plus two k plus three upon में k plus one का square as it is लिख दिया अब इसका LCM बगालों आप k plus one का square LCM आएगा उपर k plus one का square plus two k plus three upon में k plus one का square ना इन दोनों का LCM आएगा यह तो यह उपर चल लगाएगा यह one से multiply same to same यह दोनों कट हो गए अब k plus one का square क्या होता है a square two a b फिर b square plus two k plus three तो यह गया बन गया k square plus two k plus one plus two k plus three तो यह हो गया k square plus two k two k four k plus four और आपको इसको देखो इसको लिख दिया k का square four को लिख दिया two two k square और यह हो गया two into के इंटू two से बन गया यह a plus b यह किसका square k plus two का square ना भाई k square को मैं k का square लिख सकता हूं four को two का square लिख सकता हूं और four k को लिख दिया two into k into two तो इसका फॉर्मूला नहीं बन गया xk plus 2 का all square देखो यहीं तो आगे तो यहाँ पर लिखेंगे thus pk plus 1 is true whenever pk is true तो जब कभी भी pk true होगा pk plus 1 true होगा तो from pmi statement is true statement is true for all natural number सभी natural number के लिए क्या हो गई है true होगी ठीक है भी 14 पर आते है 14 भी multiply वाला है तो पहले वोई let the given statement let the given statement भी इसको pn माल लिया तो pn क्या हो जाएगा मेरा 1 plus 1 by 1 1 plus 1 by 2 1 plus 1 by 3 करते करते 1 plus 1 by n और यह हो गया n plus 1 तो आप क्या करेंगे सबसे पहले 1 पर check करेंगे for n equals to 1 यह हो जाएगा p1 पहली term यह दी 1 plus 1 by 1 और formula में put करूँँगा 1 plus 1 n की जागा 1 तो यह हो गया 1 और 1 2 और 2 तो 1 के लिए statement क्या हो गई true statement is true for n equals to 1 n equals to 1 के लिए true हो गई अब क्या करेंगे फिर से वही let us assume that let us assume that statement is true for n equals to n equals to k के लिए मैंने मालने statement true होगा ठीक है बई तो अब जहाँ जहाँ पर n लिखा है वहाँ वहाँ k लगा तो देखो बई यहाँ से tip दो यह रहा 1 plus 1 by 1 1 plus 1 by 2 1 by n की जगा पर क्या आजेगा k और यहाँ पर n की जगा पर क्या आजेगा k plus 1 न तो मालने लिए यह statement true है उसके बाद we shall now prove that statement is true for n equals to k के लिए मैंने मालने लिए statement क्या है true है तो अब जहाँ जहाँ पर we shall now prove that statement is true for we shall now prove that p k plus 1 is true sorry थोड़ा से mistake हो गया अब हमें क्या prove करना है कि p k plus 1 true है बस यह जहाँ जहाँ पर n है वहाँ वहाँ पर अब k plus 1 लगाएंगे तो 1 plus 1 by 1 1 plus 1 by 2 तो same चलेगा अब देखो यहाँ पर था n तो 1 plus 1 upon में k plus 1 1 plus 1 upon में k plus 1 equals to में n की जहाँ पर आएगा k plus 1 plus 1 k plus 1 plus 1 तो यह क्या बन गया 1 plus 1 by 1 1 plus 1 by 2 और यह same लिख दो 1 upon में 1 plus k plus 1 और यह हो गया k plus 2 1 और 1 2 हो गया ना अब इसकी जो अगर मुझे इन नोनों को equal proof करना है तो मुझे इसकी previous term लिखनी पड़ेगी इसकी previous term होगी k की आखरी term जो की है 1 plus 1 by k तो यहाँ तक का जो answer है वो यह रहा k plus 1 तो मैंने लिखा k plus 1 और bracket में चल रहा है 1 plus 1 upon में k plus 1 1 plus 1 upon में k plus 1 LCM पकड़ लो इसका LCM के आएगा k plus 1 तो k plus 1 को 1 से multiply करूँगा same 1 को 1 से करूँगा 1 यह कट रिया तो k plus 2 आगया k plus 2 हीला ना था तो लिखेंगे thus p k plus 1 is true whenever p k is true तो जब कभी भी p k पर true होगा तो p k plus 1 पर भी true होगा from p m i statement is true for all natural number सभी natural number के लिए क्या हो गई है true हो गई for all natural numbers तो उमीद करता हूँ यह तीन question आपको समझ में आए होंगे वीडियो में अगर कोई भी पार्ट आपको ऐसा लगा होगी यार समझ में नहीं आया comment करके जरूर बताए आगे आने वाली वीडियो के लिए बने रहें तक तक अपना ध्यान लखें thank you so much